सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? होप you guys आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आ गया है संडे, वक्त होता है हैशटैग askev का, जिसमें कि आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवालों के हम आंसर देते हैं। और इस हफ्ते की कुछ नई नई ईवी अपडेट्स भी हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
दोस्तों इस वीक की सबसे बड़ी news आ रही है सिंपल एनर्जी कंपनी की तरफ से। जी हां दोस्तों, जहां पर ये कंपनी किसी की ना तो सुन रही थी और ना ही कुछ बोल रही थी, लेकिन अब फाइनली सिंपल एनर्जी के सीईओ सुहास राजकुमार जी ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट डाला है जिसमें कि काफी सारे सिंपल वन electric स्कूटर खड़े हुए आपको लाइन से दिखाई दे रहे होंगे और ये सभी स्कूटर डिलीवरी के लिए रेडी है, जो कि देखकर सच में मजा आ गया। फाइनली अब सबको डिलीवरी भी मिल जाएगी और दूसरी company like ola, Ather, TVS की बैंड बजने वाली है। नेक्स्ट एक और बड़ी news की बात करें तो वो आपको ola electric की तरफ से देखने को मिलने वाली है। ola electric ने अपना एक और ola S one X four kilowatt battery pack वाला मॉडल लॉन्च कर दिया है, जिसकी प्राइस रखी है सिर्फ one lakh ten thousand rupees, जिसमें कि आपको वन नाइनटी किलोमीटर की आईडीसी रेंज देखने को मिलेगी और टॉप स्पीड नाइनटी किलोमीटर पर की होने वाली है। बट इसमें आपको कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं मिलेंगे, सिंपल हब माउंट मोटर मिलेगी, कोई कनेक्टिविटी फीचर नहीं होंगे, थ्री इंच का सिंपल सा स्पीड रेंज और बैटरी स्टेटस दिखाने वाला डिस्प्ले होगा और इस स्कूटर में फिजिकल की का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि ola की तरफ से ये पहला स्कूटर होगा जिसमें कि फिजिकल की का ऑप्शन होने वाला है। नेक्स्ट इस इवेंट में कंपनी ने अब अपनी बैटरी वारंटी को भी बढ़ाकर एट ईयर या एट्टी थाउजेंड किलोमीटर कर दिया है, जो भी अब नया स्कूटर परचेज करेंगे। नेक्स्ट कंपनी ने अपने एक पोर्टेबल होम चार्जर को भी लॉन्च किया है, जिसकी कीमत स्टार्ट होती है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज से। इसके अलावा और भी काफी सारे update है, जैसे कि new service centre, new fast charging station, जिसके ऊपर ऑलरेडी हमने कल एक फुल डिटेल में वीडियो बनाया था, तो वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट करना। नेक्स्ट दोस्तों, हमारे देश के रोड एंड ट्रांसपोर्ट मंत्री नितिन गडकरी जी ने अभी एक news चैनल पर कुछ बातें बताई हैं, जिसमें कि उन्होंने बताया कि कैसे देश में चार सौ से ज्यादा नए स्टार्टअप का जन्म हुआ, वो सिर्फ electric scooter की इंडस्ट्री में, और काफी सारे नए नए electric scooter मार्केट में हाफ रेट में अब मिल रहे हैं, जो कि पहले डबल रेट में मिलते थे।
24 से 26 किलोमीटर चलती है अध्ययन आया तो बजाज, tvs और हीरो वालों ने 125 किलोमीटर की बैटरी डाली। ये जो नए लड़के होशियार निकले, उन्होंने क्या किया, 60 किलोमीटर की बैटरी डाली, तो उनकी कॉस्ट electric की बैटरी की कॉस्ट आधी हो गई, तो वो सत्तर हजार रुपए में स्कूटर बेच रहे। अब छोटे-छोटे सफाई कामगार, प्यून लोग भी स्कूटर लेके खरीद रहे हैं और 400 स्टार्टअप आज अच्छा काम कर रहे हैं और हमारे देश में।
नेक्स्ट इसी तरीके से नितिन गडकरी जी ने इस बार बाउंस इन्फिनिटी का फैक्ट्री विजिट भी किया है, जहां पर कुछ पिक्चर को बाउंस इन्फिनिटी द्वारा शेयर किया गया है। वैसे बाउंस इन्फिनिटी electric स्कूटर की अब सेल धीरे धीरे करके बढ़ने वाली है। वहीं अंदर की एक बात बताऊं कि कंपनी अंदर ही अंदर कुछ नया प्लान करने वाली है, जो कि अगेन मार्केट में कंपटीशन को बढ़ाने वाला है, जिसकी डिटेल कुछ दिनों में आपके सामने आ जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों, लास्ट वीक एक वोल्वो सी फोर्टी electric कार में बीच रास्ते में ही आग लग गई थी, जिसका वीडियो काफी शेयर किया गया था। अभी यहाँ पर इसमें जो भी लोग थे उनको हालांकि कुछ नहीं हुआ है, बट अब वोल्वो कंपनी इसकी जांच पड़ताल कर रही है, जिसकी डिटेल अभी तक सामने नहीं आई है। बट वहीं अगर आप फायर इंसिडेंट देखें तो काफी ज्यादा भयानक है। वहीं ये कार 63 लाख की है, तो यहाँ पर सेफ्टी फीचर की तो धज्जियां उड़ चुकी है। नेक्स्ट दोस्तों, ampere का NXG मॉडल बहुत ही जल्दी इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला है। यहाँ पर ये स्कूटर अभी लास्ट ईयर ऑटो एक्सपो 2023 में ampere कंपनी द्वारा शोकेस किया गया था। वहीं ये स्कूटर कंपनी की तरफ से एक प्रीमियम कैटेगरी का स्कूटर होने वाला है। इस स्कूटर पर अभी कंपनी ने कश्मीर टू कन्याकुमारी का सफर पूरा कंप्लीट किया है, जो कि टोटल 5100 किलोमीटर का है। तो यहाँ पर ड्यूरेबिलिटी तो इस स्कूटर की आप देख ही सकते हैं। बाकी इसकी फुल डिटेल वीडियो बहुत ही जल्दी आने वाली है। नेक्स्ट दोस्तों, हीरो विदा की तरफ से एक नया electric स्कूटर का कॉन्सेप्ट सामने आया है, जिसमें कि इसके फ्रंट में डुअल टायर का यूज किया जा रहा है। इसमें इंडिपेंडेंट सस्पेंशन होने वाले हैं, जिसकी वजह से स्कूटर बिल्कुल भी नहीं गिरेगा, जो कि काफी अच्छी बात है। वहीं इसकी बाकी सभी specs like motor, battery, touch screen display सब कुछ same Hero Vida V one pro वाली ही होने वाली है। नेक्स्ट दोस्तों, ather एनर्जी की तरफ से एक नया electric स्कूटर आने वाला है, जिसका नाम होगा रिज्ता। वहीं ather एनर्जी के सीईओ तरुण मेहता जी ने कल एक पोस्ट डाला है, जिसमें कि इस स्कूटर की सीट अगर आप देखेंगे तो वो ola electric scooter से काफी ज्यादा बड़ी है, जिसको देखकर मुझे लगता है कि ये स्कूटर अभी तक का सबसे बड़ा electric स्कूटर होने वाला है। बाकी आप लोगों की क्या राय है इस स्कूटर के बारे में कमेंट करके जोर से बताना।
तो ये तो होगा दोस्तों इस हफ्ते की EV news. नाउ अब बात कर लेते हैं आपके पूछे गए सवालों की।
तो सबसे पहले क्वेश्चन ले लेते हैं। ब्रो थर्टी फर्स्ट जैन 2023 को ola लिया था मैंने, मुझे भी मिलेगा क्या एट ईयर वारंटी वाला बेनिफिट? नहीं देखो भाई, ये पहले बात तो आपको ये फ्री में किसी को भी नहीं मिलने वाला, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया भी था। बट अगर आप इसको परचेज कर सकते हैं तो परचेजिंग जो डेट है ना, वो भी आपकी 3 फरवरी 2023 के बाद वालों की है, उससे पहले जिसने भी लिया है वो इसको परचेज नहीं कर सकता। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं। चार्जर का रिफंड के बारे में पूछा गया है, कंज्यूमर कोर्ट जाना चाहिए क्या चार्जर रिफंड के लिए? तो भाई नहीं, चार्जर के रिफंड के लिए आप कंज्यूमर कोर्ट नहीं जा सकते, क्योंकि इसमें कुछ terms and condition already company ने पहले लगाई हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं। यहाँ इस भाई ने शायद से सिंपल वन का electric स्कूटर बुक किया हुआ है, तो इसने लिखा है please do not book, I have booked with the amount of fifty one K but they asked me pay more money, so I have cancel my order but they did not refund my money. तो इनके साथ थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कुछ फ्रॉड चल रहा है। अगर ये प्रॉपर कंपनी से बात करेंगे, ईमेल डालेंगे और वहां पर कस्टमर केयर से बात करेंगे कि मेरे अमाउंट कहाँ है, किस तरीके से है, तो शायद से आपको पता चल जाएगा। ये ना हो कि आपने जो 51,000 दिया है वो किसी फ्रॉड या इनकी जो गलत वेबसाइट थी उनको चला गया है। तो इस तरीके का फ्रॉड आपके साथ और ना हो, इससे पहले आप इनकी वेबसाइट से कस्टमर केयर नंबर निकालो और वहां पर बात कर लो। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं। यहाँ पर ola electric इवेंट का जो मैंने कल Highlight आपको बताया था, उसमें भाई ने लिखा है daily 50 kilometre for one month, 1500 kilometre in one year. तो यहाँ पर कैलकुलेशन अगर हर कोई बंदा इस तरीके से लगाएगा ना, तो भाई आपको जितनी भी कंपनी बेनिफिट देती है ना, वो आपको बेकार ही लगेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं। अभी तक मूएस फोर का update नहीं मिला। तो यहाँ पर काफी सारे लोग हैं जिनको अभी भी मूएस फोर का update नहीं मिला। मोस्टली जो भी जेन टू वाले हैं, ola एस वन एयर और Ola S one pro gen two वाले हैं, उनको अभी भी update देखने को नहीं मिल रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं। हाइपर चार्जर हर 50 टू 60 किलोमीटर पर होगा अगर बैटरी लो हो जाएगी तो। तो देखते हैं कि यहाँ पर कंपनी एक्चुअली में अभी बोल तो रही है टेन थाउजेंड चार्जर इंस्टॉल करने के लिए। बाकी देखते हैं कि कंपनी किस तरीके से कब तक लॉन्च करती है और कब तक इनको सबको इंस्टॉल कर देती है और कितने किलोमीटर पर हमें ये चार्जिंग स्टेशन देखने को मिलते हैं। बट वहीं दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि आप अपने किसी भी electric स्कूटर को ना फास्ट चार्जर से ज़्यादा चार्ज नहीं करना चाहिए। ये टाटा कंपनी भी बोलती है, टाटा मोटर अपने ऑलरेडी कस्टमर को बोलती है कि फास्ट चार्जर का कम यूज़ करना चाहिए, जो घर में आपको चार्जर दिया जाता है उसका ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपकी बैटरी हेल्थ पर इतनी ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, ola का फायर केस आया है, रियल है या फेक? देखो एक फायर केस आया तो है, अभी मुझे भी देखने को मिला है, बट वो मुझे कई बार प्रॉपर तरीके से यार वीडियो बनाई गई है उसकी, तो वो मुझे थोड़ा सा फेक लग रहा है। बाकी देखते हैं कि अभी तक तो वो वीडियो इतना ज़्यादा वायरल नहीं हुई है, अगर ज़्यादा हो गई तो फिर उसको कवर करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, means you paid only three hundred something in total from eight K something. तो यहाँ पर ola electric इंश्योरेंस जो हमने क्लेम किया था उसमें यही था भाई, टोटल जो हमारा अमाउंट आया था ना वो आठ हज़ार समथिंग था, और उसके बाद में जो मैंने पे किया था वो सिर्फ थ्री हंड्रेड था, जो कि फाइल चार्ज था, और यही होता है सभी इंश्योरेंस में। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, आई क्यूब एस टी सभी शोरूम में पहुंच चुकी है, प्राइस डिक्लेयर होगी। जी हाँ, काफ़ी सारे शोरूम में आई क्यूब एस टी पहुंच चुकी है, उसकी प्राइस रिवील होनी बाकी है, बट शोरूम में पहुंच गई है। अभी भी इनको इन्होंने दोबारा से मीडिया राइड वगैरह नहीं रखी है इस स्कूटर की, तो देखते हैं कि कंपनी किस तरीके से इस स्कूटर को दोबारा से लॉन्च करेगी।
तो ये हो गई दोस्तों इस हफ्ते के आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवाल और हमारी ev news. होप ये वीडियो आप लोगों को जरूर से अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे कोई ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.